दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरा चैनल you crypto, crypto की दुनिया, फ्री माइनिंग की दुनिया। तो आज बहुत सारे अपडेट्स आए, आज सभी पर आज चर्चा करेंगे कोरडाओ के बारे में। कोरडाओ का ऐप में भी एक अपडेट आया है कि 20 मार्च तक क्या करना है क्या नहीं। बीटीसी का हैश पावर डेलीगेट करना वाला है, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। privok token जिसमें हमने पार्ट लिया था, लिस्टिंग हो चुका है और कैसे डंपिंग हो गया उसके पर भी चर्चा करेंगे। और pi network जल्द से जल्द मेन नेट कब आएगा इस पर भी आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं। जो लोग पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहले बात करते हैं कोरडाओ के बारे में। कोरडाओ का देखो अभी ये लेटेस्ट ट्वीट है इनका। What's your favourite project built on CoreDAO so far, tell us below. Over 100 teams are already building on core blockchain. तो इसमें जो बता रहे कि बहुत सारे लोग इसके साथ जुड़ रहे हैं। तो ये, ये न्यूज़ का मतलब यूटिलाइज क्या है कि इससे हमें पता चलता है कि कोरडाओ कितना एक्टिव है और कितने सारे डेवलपमेंट हो रहे हैं इसमें। 100 प्रोडक्ट्स इस पर ब्लॉकचेन पे डेवलपमेंट कर रहे हैं। अभी कल देखा था हमने मैक्स पर हम स्टेकिंग कर सकते हैं, उसी तरह से यहाँ पर अभी ओके एक्स पर भी हम स्टेकिंग कर सकते हैं। ये न्यूज़ निकल के आ रही है इसमें से, इस न्यूज़ में उन्होंने वो बता दिया है। फिर बाद में switch board is now live on core mainnet. This is the foundational resource for developers on core blockchain building dApps. तो स्विच बोर्ड भी ब्लॉकचेन पे डैप्स बना रहा है वगैरह वगैरह, ऐसे बहुत सारे न्यूज़ हैं। तो ये कंटिन्यूसली एक्टिव रह रहा है core, उसी वजह से ये आगे जाके बहुत सारे डेवलपमेंट करने वाला है। तो पहले जाते हैं अपडेट पर। अगर आप जाते हैं कोरडाओ के ऐप्स में, अगर आप ऐप्स में जाते हो तो आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा। तो आप यहाँ पर अगर देख सकते हो, आप रीड करते हो मार्च 20 core withdrawal नोटिस, तो core withdrawal नोटिस आ चुका है मार्च 20 को। तो ये क्या है क्या नहीं आप देख लेते हैं। तो इसको अगर हम ओपन करते हैं तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। The second round of core withdrawal processing time was set at UTC 15 May 2023। तो पहले 15 मई था इसका time. However, in consideration of users who did not link the addresses in time for the last round, we have added an extra processing time. तो जिन लोगों ने कंप्लीट नहीं किया, जिन लोगों ने 6 फरवरी को कंप्लीट नहीं कर पाए और अभी डायरेक्ट 15 मई को करना था, तो बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट आने की वजह से ये लोगों ने एक एक्स्ट्रा टाइम ऐड किया है। तो एक एक्स्ट्रा टाइम कौन सा वाला है? 20 मार्च, 20 मार्च को उन्होंने एक एक्स्ट्रा टाइम किया है। Users who wish to withdraw tokens please link your address before 20 March 2023। देखा, तो और एक टाइम ऐड कर चुका है इसमें। तो जिन लोगों का मिस हो चुका है तो आपको अभी 15 मई तक वेट करने की जरूरत नहीं है, आप 20 मार्च को भी लिंक कर सकते हो एड्रेस और core टोकन्स आपके निकाल सकते हो। नीचे लिखा है system only send data to CoreDAO 3 times. तो अभी 3 टाइम्स होने वाला, पहला 2 टाइम्स था। The first processing time was 6 February 2023, the second is 20 March 2023 and the third processing time is 15th May 2023। तो दो टाइम है, तो जिस किसी ने लिंक नहीं किया है वो लोग प्लीज जाके आप 20 मार्च के पहले लिंक कर लीजिए और आपके core टोकन्स आप विड्रॉ कर सकते हैं।
समझ गए? और अब दूसरा एक अपडेट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है जिसकी वजह से core की प्राइस बढ़ सकती है। देखो, hash delegation has been granted licence some hours ago, कुछ घंटे पहले लाइसेंस मिल चुका है हैश डेलीगेशन का। Now BTC miners can delegate their hash in securing core chain. अब core चेन को उनका हैश पावर दे सकते हैं, उसकी वजह से क्या होगा, core bull run is about to begin. समझ में आ रहा है? core बुल रन स्टार्ट होने वाला है। बहुत ऐसे बहुत सारे डेवलपमेंट है। ये लाइसेंस की पूरी कॉपी दे चुकी है यहाँ पर, ये लाइसेंस कहाँ पर मिला है, क्या क्या लाइसेंस है, क्या क्या कर सकते हैं, ये पूरी कॉपी यहाँ पर दी है। तो अब डेलीगेशन होगा इसमें और पड़ेगा। क्यों होगा देख रहे हैं, आपको तो पता है। अभी देखो कितने लोग core कॉइन्स को डेलीगेट पे लगा रहे हैं, 39 मिलियन। कितने? 39 मिलियन स्टेकिंग पर लग चुके हैं। सर्कुलेशन कितनी है? 61 मिलियन। तो आप दोनों की टोटल कर लो, 61 मिलियन सर्कुलेटिंग, 39 स्टेकिंग, ये टोटल हो जाती है 100 मिलियन। तो 100 मिलियन core अब मार्केट में आ चुका है। 30 मिलियन अब शायद लोगों ने क्लेम नहीं किया है कुछ ने, तो अब धीरे धीरे मार्केट में स्कैरसिटी आ जाएगी और इसका रेट बढ़ जाएगा, बहुत जल्दी बढ़ जाएगा। जो स्टेबल रेट है वो बहुत जल्दी बढ़ जाएगा। अभी से देखो, हमने एक बीच में किया था privok token, जिस लोगों ने मेरे साथ डाउनलाइनर से उन्होंने इसमें लॉगिन किया था। आपको बताया था मैंने कि 20 मार्च के पहले अगर आप 26 से टोकन खरीदते हो तो आप ये बेच सकते हो। तो जिन लोगों ने 26 से टोकन खरीदा था वो लोग ये टोकन बेच सकते हैं। लेकिन आप देखो at a time, at a time सबको उन्होंने दे दिया, एट ए टाइम एक ही बार सबको टोकन्स दे दिया, तो मार्केट में क्या हाल हो गया देखो। उसका लिस्टिंग यहाँ पर हुआ था और डायरेक्टली डंप हो गया। तो रेट भी आप देख सकते हो कितना हो गया, 0.00064, इतना डंपिंग हो गया। तो यही होता है, core ने 25% दिया है, 75% रखा है, 24 इंस्टॉलमेंट किया है, तो उस वजह से core का रेट डंप नहीं हुआ है, core का रेट एकदम स्टेबल है। अब चलते हैं pi network की तरफ। pi network में क्या आया है उस पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। पायनियर्स, तो ये pi network के ऑफिशियल ऑफिशियल ट्विटर हैंडल में ये न्यूज आई है। Pioneers, you deserve an inclusive Web3 experience that puts everyday people first. That's why Pi Network's enclosed mainnet restricts external connectivity. तो enclosed mainnet है, उसकी वजह से डेवलपमेंट हो रहा है, बहुत जल्दी ओपन मेननेट आएगा ऐसा कहा है इन्होंने। तो हमें वही कहना है कि pi network जो सुस्त पड़ा था, इतने दिन से सुस्त पड़ा था, कुछ ना कुछ एक्टिविटी दिख रही है। तो हम लोग पायनियर्स क्या एक्सपेक्ट करते हैं? देखो यहाँ पर जो लिखा है, I think pioneers deserve a lot things like this from Pi Network and PCT. PCT मतलब Pi core team. They deserve to know to tell us time frame for open mainnet. Time frame, right time frame बता दीजिए कि हम इस टाइम पे आने वाले हैं, भले थोड़े 10-15 दिन आगे पीछे हो जाए चलेगा, कोई बात नहीं, लेकिन एक टाइम फ्रेम बता दीजिए कि आप क्यों आने वाले एंड वाई, क्यों आप ये देर डिले कर रहे हैं, ये इन्फॉर्मेशन हमसे क्यों छुपा रहे हो। आप करवा लीजिए ना fast and fast. They deserve, हम लोग को क्या चाहिए, we deserve fast KYC verification. KYC verification fast हो जानी चाहिए, ठीक है, ये तो राइट है, केवाईसी तो फास्ट हो जानी चाहिए, लेकिन अभी कुछ ना कुछ आसार दिख रहा है pi network में केवाईसी फास्ट होने के आसार हमें फिलहाल दिख रहे हैं।
अभी देखो ये दूसरा है pi न्यूज़ का, मेन नेट जल्द आ सकता है। तो Pi hackathon time set will end on 28 February, तो 28 फरवरी को हैकेथॉन एंड हो रहा है। तो अभी हम ऐसे मान लेते हैं कि ये सारे लोग बहुत बिजी थे इसमें हैकेथॉन करने में वगैरह, इसलिए मेन नेट की तरफ ध्यान नहीं था। 28 फरवरी को हैकेथॉन खत्म हो रहा है, उसके बाद जल्द से आ जाएगा। After the official opening of main net of Pi network, तो कहीं ना कहीं ऑफिशियल ओपनिंग की बात चल रही है। यहाँ तक कि उन्होंने बीबीसी पे न्यूज़ भी हो गया था, BBC vision 4 coverage Pi network पे न्यूज़ भी आया था, इसमें भी उन्होंने वही बताया था जो नेटवर्क हो गया था। और उसके बाद क्या हुआ, जो अभी हम बोल रहे थे ना गलत लिस्टिंग हो गई huobi पे, मैक्स पे, लेकिन उसकी वजह से 40 मिलियन यूजर्स बढ़ गए। बीबीसी की न्यूज़ होने से अब 50 मिलियन यूजर्स हो गए हैं pi network पर। They are not only attempting to explain it, मतलब pi network के टीम एक्सप्लेन उतना ही नहीं कर रहे हैं, interview with gain understanding what they have for Pi and when main net will be launch. तो नेक्स्ट इंटरव्यू जब होने वाला है बीबीसी के साथ, तो शायद मेन नेट कब लॉन्च होगा वो डेट दिखा सकते हैं। फिलहाल मार्केट में जो डेट के बारे में अफवाह चल रही है कि 14 मार्च को आने वाला, मैं फिर से बता दूं 14 मार्च 2023 को इसका मेन नेट नहीं आ रहा है। 14 मार्च मेन नेट ये सिर्फ एक डेट है, pi जो मैथमेटिकल फिगर है उसके रिलेटेड ये 14 मार्च उसका डेट है, वरना 14 मार्च को इसका कोई रिलेशन नहीं है। बस सिर्फ 14 मार्च 2019 को pi की माइनिंग चालू हो गई थी, इसलिए बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि 14 मार्च 2023 को मेन नेट आ जाएगा। तो मैं आपको यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेन नेट 14 मार्च को नहीं आएगा, लेकिन जल्द से जल्द जरूर आएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहीं पर वीडियो खत्म करता हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना, ताकि बेल आइकन दबाने से ऐसे ही अपडेटेड न्यूज़ आपको टाइम से टाइम मिलते रहेंगी। अगर आप मेरा टेलीग्राम चैनल या फिर मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं या मुझे ट्विटर हैंडल पे फॉलो करना चाहते हैं तो इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Bye bye friends, see you.